शाहरुख खान की इस साल की मोस्ट अवेटेड फ़िल्म Dunki का ट्रेलर फाइनली आज रिलीज़ हो गया। ट्रेलर काफ़ी मज़ेदार है, ये हंसाता भी है, गुदगुदाता भी है और इमोशनल भी करता है। वहीं शाहरुख खान की फ़िल्म का ट्रेलर या ड्रॉप फोर को देख फैंस झूम रहे हैं। वहीं इसे लेकर सोशल मीडिया पर लोगों के रिएक्शन आने भी शुरू हो गए हैं। तो चलिए आपको बताते हैं Dunki का ट्रेलर लोगों को कैसा लग रहा है। डंकी ड्रॉप फोर में फ़िल्म की कहानी के प्लॉट का प्रीव्यू मिल गया है। वहीं दिलचस्प बात यह है कि Dunki के साथ शाहरुख खान और राजकुमार हिरानी ने पहली बार एक साथ काम किया है। राजकुमार हिरानी, संजू पी के थ्री इडियट्स और मुन्ना भाई सीरीज़ जैसे हिट फ़िल्में दे चुके हैं। वहीं अब पहली बार शाहरुख खान के साथ राजकुमार हिरानी Dunki लेकर आ रहे हैं। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि बॉलीवुड के ये दिग्गज ज़बरदस्त फ़िल्म लाएँगे। वहीं ट्रेलर रिलीज़ के साथ ही एक यूज़र ने लिखा, राजकुमार हिरानी कभी निराश नहीं करते हैं जब कंटेंट के राजा बॉलीवुड के राजा से मिलते हैं। Dunki ट्रेलर। एक और यूज़र ने लिखा, एक साल में तीसरी ब्लॉकबस्टर होने जा रही है। कई और यूज़र ने भी ट्रेलर देखने के बाद फ़िल्म को ब्लॉकबस्टर बताया है। Dunki की बात करें तो फ़िल्म के कलाकारों में शाहरुख खान के अलावा अनिल ग्रोवर, विकी कौशल, तापसी पन्नू, बोमन ईरानी और विक्रम कोचर भी शामिल हैं। हिरानी और अभिजात जोशी ने लेखिका कनिका ढिल्लों के साथ मिलकर इसे लिखा है। Dunki एक Jio studios, red chillies entertainment और राजकुमार हिरानी फिल्म्स प्रोडक्शन है। ये फ़िल्म 21 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज़ होगी। Nation Speaks bureau report. Shahrukh Khan की इस साल की मोस्ट अवेटेड फ़िल्म Dunki का ट्रेलर फाइनली आज रिलीज़ हो गया। ट्रेलर काफ़ी मज़ेदार है, ये हंसाता भी है, गुदगुदाता भी है और इमोशनल भी करता है। वहीं शाहरुख खान की फ़िल्म का ट्रेलर या ड्रॉप फोर को देख फैंस झूम रहे हैं। वहीं इसे लेकर सोशल मीडिया पर लोगों के रिएक्शन आने भी शुरू हो गए हैं। तो चलिए आपको बताते हैं Dunki का ट्रेलर लोगों को कैसा लग रहा है। डंकी ड्रॉप फोर में फ़िल्म की कहानी के प्लॉट का प्रीव्यू मिल गया है। वहीं दिलचस्प बात यह है कि Dunki के साथ शाहरुख खान और राजकुमार हिरानी ने पहली बार एक साथ काम किया है। राजकुमार हिरानी, संजू पी के थ्री इडियट्स और मुन्ना भाई सीरीज़ जैसे हिट फ़िल्में दे चुके हैं। वहीं अब पहली बार शाहरुख खान के साथ राजकुमार हिरानी Dunki लेकर आ रहे हैं। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि बॉलीवुड के ये दिग्गज ज़बरदस्त फ़िल्म लाएँगे। वहीं ट्रेलर रिलीज़ के साथ ही एक यूज़र ने लिखा, राजकुमार हिरानी कभी निराश नहीं करते हैं जब कंटेंट के राजा बॉलीवुड के राजा से मिलते हैं। Dunki ट्रेलर। एक और यूज़र ने लिखा, एक साल में तीसरी ब्लॉकबस्टर होने जा रही है। कई और यूज़र ने भी ट्रेलर देखने के बाद फ़िल्म को ब्लॉकबस्टर बताया है।
Dunki की बात करें तो फ़िल्म के कलाकारों में शाहरुख खान के अलावा अनिल ग्रोवर, विकी कौशल, तापसी पन्नू, बोमन ईरानी और विक्रम कोचर भी शामिल हैं। ईरानी और अभिजात जोशी ने लेखिका कनिका ढिल्लों के साथ मिलकर इसे लिखा है। डंकी एक Jio studios, Red Chillies Entertainment और राजकुमार हिरानी फिल्म्स प्रोडक्शन है। ये फ़िल्म 21 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज़ होगी। Nation Speaks bureau report.